Hello students, welcome to BSc academy. मैं आर के तिवारी आपके लिए आज बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूं, जिसका नाम है time and work. इससे हर एक competitive exam में सवाल पूछे जाते हैं, चाहे Banking का प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे SSC का, चाहे कोई भी वन डे competitive exams के। ये टॉपिक बड़ा ही खास हो जाता है विद्यार्थियों के लिए। तो आगे बढ़ने से पहले कुछ महत्वपूर्ण सवाल आपके समक्ष रखने से पहले time and work के बारे में बस आपको एक बात का ध्यान रखना है, एफिशिएंसी और टाइम में कैसा रिश्ता होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, यानी क्षमता और समय एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती होते हैं। पहली बात ये ध्यान रखना है time and work में, यानी आपकी एफिशिएंसी अगर अधिक होगी तो टाइम कम लगेगा और एफिशिएंसी अगर कम लगे, कम होगी तो टाइम ज्यादा लगेगा। इसीलिए एफिशिएंसी और टाइम में कैसा रिश्ता बताया गया है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल का। अब आप सोच रहे होगे प्यारे बच्चे कि एफिशिएंसी हम लोग कैसे निकालते हैं। तो एफिशिएंसी निकालने का जो शॉर्ट टर्म शॉर्टकट रूट है वो है हमारा efficiency equals to total work divide करेंगे हम लोग टाइम से। ये हमारा एफिशिएंसी निकालने का वे है, प्रोसेस है। कुल कार्य बटा समय, टोटल वर्क कुल कार्य को हम लोग ऊपर रखेंगे और डिवाइड करेंगे किससे, समय से। तो ये होता है हमारा एफिशिएंसी निकालने का तरीका। जैसे प्यारे बच्चे अगर मैं कहूं कि टाइम का अनुपात ए और बी में आपका थ्री इज टू फोर का है, थ्री इज टू फोर का है, तो इनके एफिशिएंसी का रेशियो क्या हो जाएगा, फोर इज टू थ्री। क्षमता का अनुपात क्या हो जाएगा, फोर इज टू थ्री। देखा आपने, इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो गया। तो टोटल वर्क अगर आप निकालना चाहो कि टोटल वर्क कितना है तो आप इंटू कर दो, तो three into four twelve, four into three भी ट्वेल्व, टोटल वर्क तो बराबर होगा। तो इस अंदाज से आप लोग एफिशिएंसी निकाल सकते हो, टाइम निकाल सकते हो, वर्क निकाल सकते हो। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। बिना अब समय गवाए हम आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण सवाल लेके आए हैं जो कि आने वाले competitive exams के लिए बड़ा ही इंपॉर्टेंट साबित होने वाला होगा। चलिए बिना समय गवाए पहले सवाल पर जरा हम लोग फोकस करें। कहा जा रहा है कि 42 women complete a work in 18 days. How many women we needed to complete that work in 21 days?
सवाल है कि 42 महिलाएं एक काम को 18 दिन में पूरा करती हैं, इस काम को 21 दिन में पूरा करने के लिए कितनी महिलाओं की जरूरत होगी? जरा सोचो, 42 महिला किसी काम को 18 दिन में पूरा करती है तो टोटल वर्क जो हो जाएगा प्यारे बच्चे 42 इंटू एटीन। बयालीस महिलाएं किसी काम को 18 दिन में पूरा करती हैं, यानी कुल कार्य हो जाएगा 42 इंटू एटीन। अब हमें इसी कार्य को पूरा करने के लिए कितनी महिलाओं की जरूरत होगी अगर हमें 21 दिन में ही काम कंप्लीट कराना है, तो कितनी महिलाएं चाहिए हमें नहीं मालूम, तो W इंटू, लेकिन 21 दिन में कंप्लीट कराना है, तो बस हमारा सॉल्व हो गया ये सवाल। 21 से देखिए तो 2 टाइम्स से कट रहा है ना ये 42, यानी 18 इंटू टू, कुल मिला के कितनी महिलाओं की आवश्यकता पड़ेगी अगर 21 दिन में काम पूरा कराना है तो 36 महिलाओं की आवश्यकता पड़ेगी। तो इस तरह के क्वेश्चन आप आज के बाद इसी तरह से बना लेना और बन जाएगा। ओके, चलिए अब जरा गौर करते हैं दूसरे सवाल पर। दूसरा सवाल में कहा जा रहा है कि आठ, eight children and twelve men can do a work in a nine days. If a child takes double time than a man to do some work, then how many days 12 men will take to do that work? Hindi में कहा जा रहा था कि 8 बच्चे तथा 12 आदमी किसी कार्य को 9 दिन में समाप्त कर सकते हैं। यदि एक निश्चित कार्य करने के लिए प्रत्येक बच्चा प्रत्येक आदमी से दुगुना समय ले तो 12 आदमी इस कार्य को समाप्त करने में कितना समय लेंगे? देखिए कितना इंटरेस्टिंग सवाल है। सबसे पहला इसमें इंपॉर्टेंट जो लाइन बताया गया है कि एक बच्चा जो है वो डबल टाइम ले रहा है, डबल टाइम, तो डबल टाइम लेगा तो उसकी इफिशियंसी आधी हो जाएगी, क्योंकि मैंने अभी जस्ट थोड़ी देर पहले आपसे कहा कि इफिशियंसी और टाइम में कैसा रिश्ता होता है, इनवर्स रिश्ता होता है। तो फटाफट चाइल्ड और पुरुष के बीच इफिशियंसी का रेशियो आप निकाल लो कि क्षमता का अनुपात क्या होगा दोस्त, तो वन इज टू टू का होगा, क्योंकि समय दुगुना लेता है तो क्षमता आधी हो जाएगी, तो वन बाई टू की। अब जरा पता लगाएं कि टोटल वर्क कितना है, तो यहां पुट कर दो 8 बच्चे यानी 8 गुना 1 प्लस क्षमता से गुना करो तो आपका क्या निकल जाएगा, टोटल वर्क 12 पुरुष, तो 12 इंटू टू यानी कितना दिन ले रहा है प्रश्नानुसार 9 दिन लेता है, तो इंटू नाइन ये टोटल वर्क हुआ। अब हमें इस कार्य को पूरा करवाना है कितने आदमी से, आ, 12 आदमी से, कितना समय लगेगा, तो 12 इंटू टी या डी टू, जो कहना है आप कह सकते हो 12 इंटू डी टू। चलिए सॉल्व कीजिए फटाफट। 8 जोड़ 24 32 into nine equals to ट्वेल्व इंटू डी टू, आप एक्स भी रखो डी टू भी रखो, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो फोर एट जा थर्टी टू, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तीन तिया नौ, यानी आठ तिया चौबीस दिन ना लग जाएंगे, यानी इसका करेक्ट आंसर है चौबीस दिन, यानी नन ऑफ दीज। ये रहा इसका सॉल्यूशन। तो आपको ये समझना चाहिए कि हमने क्षमता का अनुपात वन इज टू टू क्यों लिखा, क्योंकि बच्चा दुगना समय ले रहा था तो उसकी क्षमता आधी हो जाएगी। बस इसी बात को यहां पुट कर दिए। आठ बच्चे हैं तो इनकी क्षमताएं हो जाएंगी एट इंटू वन, बारह पुरुष था तो बारह इंटू टू, कितना दिन लेता था ये लोग, नौ दिन। अब आप कितने पुरुषों को काम पे लगा रहे हो, बारह पुरुषों को काम पे लगा रहे हो, तो वही पूछा जा रहा था सवाल कि बारह पुरुष कितने दिन लेंगे इस कार्य को पूरा करने में। तो हमने कैंसिल वैंसिल किया तो हमने पाया चौबीस दिन लगेंगे बारह पुरुषों को। चलिए इसके बाद एक और सवाल देखा, देखा जाए time and work से। कहा जा रहा है प्यारे बच्चे कि A can do a work in ten days while B can do it in fifteen days. A and B working together can do it in how many days? A एक काम को दस दिनों में करता है, बी उसी काम को पंद्रह दिनों में करता है। ए और बी इकट्ठा होकर उसे कितने दिनों में करेंगे? जरा सोचो। ए अकेले किसी काम को दस दिन में पूरा करता है और बी अकेले उस काम को पंद्रह दिन में पूरा करता है। अगर दोनों को एक साथ काम पर आप लगा दोगे तो जाहिर सी बात है कि दस और पंद्रह से कम दिन लगेगा, क्योंकि एक से भले दो। तो फटाफट पहले ये पता लगाओ प्यारे बच्चे कि कितने टोटल वर्क हैं। तो इसके लिए क्या मैं आपके सामने शॉर्टकट बताने वाला हूं कि दस और पंद्रह का आप क्या ले लो, एलसीएम ले लो। एलसीएम मेथड से बनाएंगे तो तीस हुआ। यही तीस प्यारे बच्चे टोटल वर्क कहलाएगा, कुल कार्य। अब क्षमता निकालना है यानी इफिशियंसी, तो इफिशियंसी के लिए क्या करोगे, क्षमता के लिए टेन, तीस में टेन से भाग दो तो थ्री। तो ए पर डे इसकी क्षमता कितनी है, तीन यूनिट करने की। बी की क्षमता क्या होगी, दो यूनिट। अब बोला जा रहा है कि टाइम कितना लगेगा, तो टाइम बराबर हमने कहा था वर्क बटा इफिशियंसी होना चाहिए, तो थर्टी डिवाइडेड बाय फाइव, यानी दोनों अगर मिल जाए तो कार्य कितने दिनों में पूरा हो जाएगा, छह दिनों में पूरा हो जाएगा, जो कि आपके सेकेंड ऑप्शन में गिवन है। ओके, तो इस तरह से इस तरह के क्वेश्चन को आपको बनाना चाहिए। अप्रोच आपका बड़ा ही सिंपल होगा, बड़ा ही साधारण सा और शॉर्टकट रहेगा। ओके, चलिए अब एक और सवाल देखा जाए। अब की बार कह, कह रहा है कि A and B can do a work in sixteen days while A alone can do this in twenty-four days. In how many days B alone will do that work alone?
ए और बी किसी काम को 16 दिन में कर सकते हैं, जबकि ए अकेला उस काम को 24 दिन में कर सकता है। तो बी अकेला उस काम को कितने दिनों में पूरा कर लेगा, यह सवाल है। तो देखो पिछला प्रॉब्लम जो आपने देखा और ये प्रॉब्लम जो देख रहे हो, पिछले प्रॉब्लम में ए एलोन बी एलोन था तो टुगेदर आपको निकालना था, इसमें टुगेदर दिया हुआ है, किसी एक व्यक्ति विशेष का अलग से टाइम दिया हुआ है, तो जिसका नहीं दिया है उस पर सवाल आए तो आप अपना तरीका नहीं छोड़ोगे, तरीका जो बता रहा हूं उसी पे आपको अडिग रहना है। तो ए प्लस बी मिल करके गिवन है दोस्त कितना, 16 दिन, और जिसमें ए अकेले उस काम को 24 दिन में पूरा करता है। पुनः आप 16 और 24 का क्या लोगे, एलसीएम लोगे, जो कि 48 आएगा। ये एलसीएम कैसे आ रहा है 16 और 24 का, ये भी जरा देख लिया जाए। 8 से आप डिवाइड ही कर दो, एट टू जा सिक्सटीन, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, अब तीनों को गुना कर दो तो आठ दूनी सोलह तिया अड़तालीस, तो यहां से 48 आया, एलसीएम लिया। अब जरा देखो क्षमता निकालो तो 3 और ए की क्षमता 2 है ना। क्षमता कैसे निकाला जाता है, work divided by time, work है 48 डिवाइडेड बाय 16 तो 3 आया, या 16 तिया अड़तालीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, यही आपकी क्षमता निकल गई। इसी के लिए हम लोग प्रयासरत रहते हैं इस चैप्टर में। एक बार आपने एफिशिएंसी पता लगा लिया तो सवाल ना बनने का सवाल ही नहीं उठता। जरा आप देखो, क्योंकि ए और बी मिलके 3 यूनिट पर डे कर सकता है, जिसमें ए 2 यूनिट करता है, तो बी अकेले जो टाइम लेगा वो लेगा 48 डिवाइडेड बाय ना 1, क्योंकि ए और बी की क्षमता है 3, जिसमें ए की क्षमता 2 है, अगर माइनस कर दो तो बी की क्षमता निकल आएगी, यानी B alone can do that work in 48 days ना, जो कि हमारे थर्ड ऑप्शन में है। ओके, तो ये आपका अप्रोच होना चाहिए इस चैप्टर को लेकर के। Thank you.